जेहिन दोस्तों तो आज हम इस वीडियो में एक ऐसे वीर सैनिक के बारे में बात करने वाले हैं जिन होने भारत और पाकिस्तान सन 1971 के युद में अपना अमुलिय योगदान दिया है तो चली वीडियो को शुरू करते हैं लोस नायक अलबर्ट एका एक भारतिय सेना के सैनिक थे जिन होने सन 1971 में भारत पाकिस्तान युद के दोरान गंगा सागर के लड़ाई में भाग लिया था बहादूर सैनिक दोरा निभाई गई अनुकरनिय भूमिका के लिए उन्हें बहादूरी के लिए भारत का सरोज पुरसकार परम वीर चक्र मिला था लोस नायक अलबर्ट एकका की 3 दिसंबर सन 1971 की रात को दुस्मन के साथ गोली बारी में लगी चोटो से मृतिय हो गई थी अलबर्ट का जन्म एक आदिवासी परिवार में हुआ था जहां सिकार का वियापक प्रचलन था जिसके परिणाम सो रूप अलबर्ट की निशाने बाजी छमता कई गुना बढ़ गई थी अलबर्ट यहां भी जानते थे कि तीर और धनोस का कुसलता पूर्वाक उपयोग कैसे किया जाता है एक यूवा के रूप में अलबर्ट एका एक बहुत अच्छे होके खिलारी थे उन्होंने कई होके टूर्नामेंट में भाग लिया और उन टूर्नामेंटों में से एक के दरान अलबर्ट की खोश सात्मी बिहार रेजिमेंट के सुबेदार मेजर भागेराथ सोरेन के ध्यान में आने के तुरन बाद अलबर्ट ने बिहार रेजिमेंट के लिए साइन अलबा टेका ने 27 दिसंबर 1962 को अपना प्रसिक्षन पूरा किया और शन 1968 में 14 गार्ड रेजिमेंट में अस्थानांतरित होने से पहले बिहार रेजिमेंट में एक सिपाही के रूप में 6 लंबे वर्सों तक सेवा किया अलबा टेका की बटालियन त्रीपूरा में तैना थी जब भारत और पाकिस्तान की बीच सत्रूता छिड़ गए चोदावी गार्ड बटालियन को पूरवी पाकिस्तान में गंगा सागर कॉंपलेक्स पर हमला करने और कबजा करने का आदेश दिया गया था जिसमें गंगा सागर रेलवे स्टेशन मोगरा गोल गंगाल और त्रिभूज सामिल थे अलबाट एका ब्राव कंपनी का हिस्सा थे जिसका नेतरित्व मेजर ओपी कोहली ने कंपनी कमांडर के रूप में किया था अलबर्ट की कमपनी को गंगा सागर रेलवे स्टेशन पर कबजा करने का काम सोपा गया था भारत ने गंगा सागर परिसर पर कबजा करने का एकमात्र कारंतरे पूरा राजे की राजाने अगर तल्ला को पाकिस्तानी सेना द्वारा उत्पन किसी भी खत्रे को दूर करना था जो गंगा सागर परिसर से केवल 6 किलोमिटर दूर था 3 दिसंबर 1971 की रात को ब्राओ कमपनी ट्रेन इस्टेशन पर कबजा करने के अपने उदे से क्यों और बढ़ी जैसे ही वे अंधेरे में आगे बढ़ रहे थे पाकिस्तानी सेना जो अची तरह से घिरी हुई थी और भारी हथियारों से लेस थी ने आगे पढ़ रहे थे और भारती सेनाओं पर गोलिया चला रही थे लोस नायक अलबर्ट एका तुरंथ हरकत में आये जैसे ही उन्होंने देखा कि उसके साथ ही दुस्मन की हलकी मसीन गन की भारी गोली बारी साताहत हुए अलबर्ट एका चुपचाप रहेंगते हुए दुस्मन की एल एमजी बंकर की ओर बढ़े और बंकर के अंदर दुस्मन को अपने संगीन से बे असर कर दिया एल एमजी निट्रिलाइजेशन के दौरान अलबर्ट हाथ और गर्दन से घायल हो गए थे और बहुत खुन बहरा था अपनी चोटों की प्रवाहना करते वे लौस नायक अलबर्ट टेका ने दुस्मन के खिलाफ चार्ज का नित्रित्वर करना जारी रखा और एक एक करके दुस्मन के बचाओ को साफ किया गंगा सागर परिसर से उतर की और बढ़ते वे अलबर्ट और उसकी पूरी ब्राओ कमपनी को दुस्मन का मसीन गन की आग से धेर कर दिया गया अपने साथियों के लिए दुस्मन की आग के खत्रे से ओगत अलबर टेका ने एक बर फिर दुस्मन मसीन गन की आग को सांध करने का फैसला किया ताकि बाकी कमपनी आगे बढ़ सके और अपने उदेशियों को सुरक्षित कर सके लोस नायक अलबर्ट एका एक बर फिर चुपके से दो मंजिला उची इमारत के बेस के पास छिप गए जिसे दुस्मन ने चौकी में बदल दिया था इमारत के अधार पर पहुंचकर अलबर्ट ने मसीन गन के घोसले से खंद गोला फेका हथ गोला केवल दोनों में से एक दुस्मन को बेसर करने में काम्याब रहा इस्थिती की गंभीरता को देखते वे अलबर्ट ने अपने दम पर इमारत की दिवार को तरासना शुरू किया और दूसरी मंजिल पर बंकर पर पहुंचने पर अलबर्ट ने एक बर फिर खत्रे को बेसर करने के लिए अपनी संगीन का इस्तेमाल किया दुस्मन की एलेमजी के साथ दूसरी मुटभेड के दौरान अलबर्ट एका गंभी रूप से घायल हो गये और बहुत खून खोचुका था सीनियों से नीचे चलते समय अलबर्ट ने अपनी चोटो के कारान दम तोर दी और अंतिम सांस ली एक साक्षातकार में उनकी कमपनी कमांडर ने कहा यह पूरा द्री से देखकर मेरा सीना गर्वा से भर गया मैं नीचे उस इमारत से एका के बाहर आने का इंतजार कर रहा था मैंने एक पतले और दुबले वेक्ती को सीनियों से उतरते हुए देखा था मैं इसे नीचे जाते हुए देख रहा था तभी अचानक एका का सरी तूट गया और जमीन पर गिर पड़ा लोस नायक अलबटे का पूर्वी पाकिस्तान में भारती सेना द्वारा किये गए सभी अभियानों के लिए परमवीर चक्र के एक मात्र प्रात करता थे अपनी पूश तक दब्रे परमवीर चक्र स्टोरीज में लेखा क्रचना विस्ट रावत ने लिखा है अलबटे का इमारत के खिलाब जुकी हुई पूरानी जंग लगी लोहे की सीड़ी पर चड़ते हैं और ये खिड़की से बाहर कुदते हैं वो अपने कंधों से रैपल हटाता है और संगीन के चमचमाते बलेड से मसीन गंचलाने वाले सैनिक पर आरोप लगाता है घोगान निकल घोगान निकल उस्ताद के निर्देशों को असपस्ट रूप से याद रखे उसके प्रसिक्षन को बम मुश्किल चार सल हुए है और वह हमेशा एक सांत लेकिन एक अच्छा छात्र रहा है जो मौन में पाठों को अवसोसित करता है जो सिखाया गया है उसे पर अखने का समय आ गया है ठंडे गुस्से में चिलाते हुए एक का मसीन गन ओपरेटर पर आरोप लगाता है और जैसे ओपरेटर घूमता है संगीन को गहरा उसके पेट में दबाता है अपनी पूरी ताकत से उसे बाहर निकालते हुए वह अपनी रैफल उठाता है और ब अलबर्ट एका ने बहुत वैगी वर्दी पहनी थी जिसके लिए उनके वरिष्टों ने कई बार डाटा था उनके कमपनी कमांडर ओपी को लिए याद करते हैं अलबर्ट अपनी व्यक्तिगात पस्थिती या अपनी वर्दी में पूरी तरह से रूची नहीं रखता था उ एक दरजी द्वारा फिट करने की परवाह किये बिना पहन लेता था इसका परिनाम यह हुआ कि उसके कमपने उसके पतले शरीर पर लटक गये और उसके कमपनी कमांडर का गुस्सा भड़ा कुठा जो सुन्दर चक्रों के बारे में थोड़ा चुस्त था वह अक्सर अपनी कमर के चारों और लटकी हुई अपनी बेल्ट को खीचता था और उसे अपने उपस्थिती ठी करने के लिए काता था मैं कभी कभी उस पर पागल हो जाता था क्योंकि वह स्मार्ट भागितारी पर इतना जोर देता था लोसनाय कलबर टेका कि अपने आदमियों पर कमान और नियंतरन बहुत अच्छा था तब कमपनी कमांडर ओपी खोली याद करते हैं उसका आदेश और नियंतरन विशेश रूप से अच्छा था क्योंकि वह बहुत ही सयमित था और दूसरों के साथ घुलना मिलना या ज्यादा बात नहीं करता था उसका चेहरा हमेशा खाले रह और वह तभी बोलता था जब उसे जरूरत होती थी आप उसके चेहरे से कभी नहीं बता सकते थे कि वह खुस था या उदास और वह क्या सोच रहा था अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगा है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंसके जैहिन जै भारत